नमस्कार। राजस्थान विधानसभा चुनावों के परिणाम आने में अब केवल एक रात शेष रह गई है। 3 दिसंबर की शाम 199 प्रत्याशियों के कार्यालयों पर ढोल नगाड़े बज रहे होंगे और बाकी बचे नामांकन भरने वाले 1875 में से 1676 प्रत्याशियों को इस बार हार से ही संतोष करना होगा। पूरे चुनाव में हमने bjp से लेकर कांग्रेस के बड़े बड़े धुरंधरों को प्रचार करते देखा। एक से बढ़कर एक नाम rajasthan chunav में अपनी पार्टी का परचम लहरवाने के लिए भागता दौड़ता दिखाई दिया। bjp के स्टार प्रचारकों में यूपी के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ से लेकर असम के सीएम हेमंत बिस्व शर्मा तक, महाराष्ट्र के देवेंद्र फडणवीस से लेकर हरियाणा के मनोहर लाल खट्टर तक, bjp अध्यक्ष जेपी नड्डा, केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह से लेकर खुद प्रधानमंत्री मोदी तक लगातार राजस्थान में डेरा डाले रखे। कांग्रेस महासचिव प्रियंका गांधी, राहुल गांधी और कांग्रेस अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे तक हर कोई राजस्थान में दिखाई दिया। अब ये सब प्रचार की बातें जा चुकी हैं, परिणाम की घड़ी आ गई है। कांग्रेस और bjp के 199 प्रत्याशी, 199, 199 प्रत्याशी आमने सामने हैं। मैजिक फिगर यानी बहुमत के लिए आंकड़ा 100 का चाहिए। 199 सीटों पर कौन से प्रत्याशी कांग्रेस और bjp से आमने सामने चुनाव लड़ रहे हैं? इनमें मुख्यमंत्री, पूर्व मुख्यमंत्री, विधानसभा अध्यक्ष, पूर्व डिप्टी सीएम, 7 मौजूदा सांसद, कई विधायक, पूर्व विधायक और संत महंत भी चुनावी मैदान में हैं। इन नेताओं का भविष्य क्या रहेगा और कैसे सियासी समीकरण अलग-अलग विधानसभा सीटों पर हैं, इसी पर आज हम चर्चा करेंगे। साथ ही कुछ ग्राफिक्स भी आपको हम बीच-बीच में दिखाते रहेंगे। फिलहाल चर्चा की शुरुआत करते हैं। आलोक पांडे राजनीतिक विश्लेषक हमारे साथ जुड़े हुए हैं। आलोक जी, बहुत-बहुत स्वागत है आपका NDTV Rajasthan पर। चुनावों के परिणाम से पहले आज का ये निर्णायक का अंतिम रात इसको कह सकते हैं। रामायण के सीरियल में एक गीत भी था कि यही रात अंतिम, यही रात बाकी, और यही वो रात है जिसके बाद अब कल का जब सूरज उगेगा तब अब देखना होगा किसके घर में, किसके कार्यालयों पर रोशनी पहुंचेगी आलोक जी, और कहां पर जो है अंधियारा छाया रहेगा। लेकिन आपका क्या मत है? पूरा चुनावों में आप भी लगातार हमारे साथ राजनीतिक विश्लेषक के तौर पर लगातार आप बैठे हैं और 8 बजे का ये हमारा शो चुनाव राजस्थान का, इसमें हमने तमाम मुद्दों पर बातचीत करी है, तमाम समीकरण खंगालने के प्रयास किए हैं और अब जब ठीक एक रात पहले हम यहाँ बैठे हैं तो मैं आपसे जानना चाहूँगा कि इस पूरे चुनावी सफर में 23 विधानसभा का जो ये पूरा चुनावी सफर रहा, अंत में अब आपको क्या कुछ लग रहा है, कहाँ आपको आभास आ रहा है, कहाँ आपका जो सिग्नल है वो बता रहा है कि कौन जीत रहा है कल?
आ, मुझे लगता है राहुल, ऐसे तो ये कहना बड़ा कठिन है राजनीतिक विश्लेषक के लिए, क्योंकि उसके बाद उसकी पूरी चिंतन पर प्रश्न लगता है, लेकिन फिर भी ये कहना अब लगभग आसान हो हो रहा है मेरे लिए कि मैं ये कह दूं कम से कम कि bjp एज में है। अब देखिए कितना बड़ा परिवर्तन अशोक गहलोत ने कर दिया कि इसके पहले हर विश्लेषक के लिए बड़ा आसान होता था राजस्थान को प्रेडिक्ट करना, क्योंकि प्रेडिक्टेबल रहा, एक बार bjp एक बार कांग्रेस पिछले 25 साल से। तो इस आधार पर तो यह कि bjp आ रही है, लेकिन कांग्रेस ने, अशोक गहलोत ने चुनाव को इतना से अपने ओरिएंटेड, गहलोत सेंट्रिक हो गया, गहलोत वर्सेस नरेंद्र मोदी जी हो गया। और उसमें गहलोत अगर जीतती है, कांग्रेस अगर जीतती है, तो गहलोत एक स्टार के रूप में भारतीय राजनीति में आएंगे और उनका भाग्योदय होगा।
हम्म
अब मैं कहूंगा कि अब वो मुख्यमंत्री से बड़े मुख्यमंत्री तो हो ही जाएंगे अगर कल वो जीत जाते हैं, लेकिन वो मुख्यमंत्री का ऑरा बहुत बड़ा कर देंगे राजस्थान में और गहलोत युग शुरू होगा कांग्रेस में। लेकिन मुझे ऐसा लगता है कि एज तो भारतीय जनता पार्टी को है। अब देखना यह है कि अगर भारतीय जनता पार्टी जीतती है तो क्या दो कंडीशन बनेगी, वसुंधरा राजे मुख्यमंत्री बनेंगी कि नहीं बनेंगी, और अगर वसुंधरा राजे बनेगी तो क्या लोकसभा चुनाव तक ही बनेगी, लोकसभा चुनाव के बाद उन्हें हटा करके कोई परमानेंट मुख्यमंत्री लाया जाएगा। और अगर कांग्रेस जीतती है तो गहलोत ही मुख्यमंत्री होंगे, इसमें कोई डाउट नहीं है। तो ये दो परिस्थितियां बन रही हैं। लेकिन अगर मुझसे आप एक वन टू वन चुनने की बात कहेंगे तो मैं ये कह सकता हूं कि इस समय एज भारतीय जनता पार्टी को है और भारतीय जनता पार्टी सरकार बना सकती है।
बिल्कुल आलोक जी, और आपने दो बड़ी इंटरेस्टिंग बातें कही अपनी इस बात में। एक तो आपने कहा कि अगर कांग्रेस जीतती है तो निश्चित रूप से गहलोत युग शुरू होगा और एक लार्जर देन लाइफ फिगर के रूप में फिर राजस्थान की राजनीति में अशोक गहलोत अपना नाम चिन्हित कर जाएंगे, क्योंकि जिस तरह मैंने शुरुआत भी करी इसी बात से कि बड़े से बड़ा धुरंधर भारतीय जनता पार्टी का राजस्थान में मौजूद था, पूरब के असम से हेमंत बिस्व शर्मा से लेकर योगी आदित्यनाथ, देवेंद्र फडणवीस, मनोहर लाल खट्टर, सारे तो bjp के मुख्यमंत्री मौजूद थे, खुद प्रधानमंत्री के इतने दौरे हुए, गृह मंत्री मौजूद थे, जेपी नड्डा साहब मौजूद थे, तो पूरी ताकत bjp ने झोंकी हुई थी और इस पूरी ताकत के सामने अकेले अशोक गहलोत दिखाई देते हैं अपनी योजना और अपने कार्यकाल को लेकर के, तो निश्चित रूप से गहलोत युग इसको कहा जाएगा। और आपने बड़ी लास्ट में बड़ी दिलचस्प बात कही कि अगर bjp जीतती है तो क्या वसुंधरा राजे को केवल एक अल्पकालीन मुख्यमंत्री के रूप में बनाया देख सकते हैं हम कि थोड़े दिनों के लिए वो मुख्यमंत्री रहें और उसके बाद लोकसभा चुनाव के बाद शायद कोई नया चेहरा राजस्थान की राजनीति में bjp आगे लाएगी। लेकिन आलोक जी, हम लोग ग्राफिक्स भी दिखा रहे हैं और मैं अब चाहूंगा जरा अपनी टीम से कि इसको जरा फुल प्लेट करके अगर हम दिखाएं कि कहाँ कहाँ पे आप देखिए, बाड़मेर में हम अलग अलग एक सौ निन्यानवे विधानसभा सीटों में से कुछ को जरा चिन्हित कर लेते हैं। देखिए बायतू में बालाराम मुंड के आगे हरीश चौधरी मैदान में है। इसके बाद अजमेर दक्षिण से अनीता बघेल bjp के प्रत्याशी हैं, कांग्रेस से द्रौपदी हैं। पुष्कर में bjp के प्रत्याशी सुरेश रावत, कांग्रेस से नसीम अख्तर चुनाव लड़ेंगी। शंकर सिंह रावत ब्यावर से bjp प्रत्याशी हैं। किशनगढ़ में भागीरथ चौधरी के सामने विकास चौधरी मैदान में है। किशनगढ़ के बाद अजमेर उत्तर देखिए महेंद्र सिंह रलावता कांग्रेस प्रत्याशी के सामने वासुदेव जी हैं। केकड़ी में शत्रुघ्न गौतम के सामने रघु शर्मा चुनाव लड़ रहे हैं। मसूदा में वीरेंद्र सिंह खानावत के आगे राकेश पारीक। तो ये तमाम सूची एक सौ निन्यानवे विधानसभा सीटों की जिसमें हमने बनाया है कि bjp के सामने, bjp और कांग्रेस में जो आमने सामने की टक्कर है इसमें कौन कौन से प्रत्याशी हैं।
तो ये देखिए, लगातार हम आपको ये सूची भी दिखाते रहेंगे और ये तस्वीरें भी बड़ी अहम हो जाती हैं कि अब चुनावों से पहले पूजा अर्चना का भी दौर चलेगा। ये तब की तस्वीर है जब सचिन पायलट वोट डालने के लिए गए थे। तो आलोक जी, अभी कौन सा ऐसा मुद्दा आपको लगा कि क्योंकि तमाम बड़े नाम हमने गिनवाए हैं जो चुनाव प्रचार में रहे, लेकिन चुनाव प्रचार के दौरान कौन से ऐसे बड़े मुद्दे आपको लग रहे हैं जिसकी वजह से ये पोलिंग जो एग्जिट पोल्स आए हैं इसमें भारतीय जनता पार्टी को बढ़त जो दिख रही है, कौन से ऐसे मुद्दे आपको लगता है जो रहे जो कांग्रेस पर भारी पड़ गए? प्रधानमंत्री के भाषण में वो जो कुछ ऐसी बातें आपको लगी हों जिसने बड़ा असर कर दिया राजस्थान की जनता पर?
देखिए, पहला तो मुझे लगता है महिलाओं की सुरक्षा बहुत बड़ी जो कारण है।
हम्म ये एक बड़ा मुद्दा रहा है राजस्थान के अंदर, बिल्कुल ठीक कह रहे हैं आप।
अशोक गहलोत जी, तो ये एक ऐसा कारण है, मतलब महिला जो क्राइम में राजस्थान नंबर एक पर है और महिलाओं के साथ जो दुर्व्यवहार वाली दुर्घटनाएं दुर्भाग्यवश हुई और उसमें अशोक गहलोत उस तरह से सफल नहीं हो पाए, एक कारण, पहला एक कारण ये है। और दूसरा जो तुष्टिकरण की नीति है जिसमें जो हत्या हुई और उसके बाद राजस्थान में एक वो चला, तो एक दूसरा कारण ये भी है। और तीसरा कारण है सचिन पायलट गुट वर्सेस गहलोत गुट का जो पिछले चार साल तक जो कांग्रेस के अंदर डिस्प्यूट चला, तो जनता, नेता भले समझे कि जनता सब भूल जाती है, लेकिन जनता भूलती कुछ नहीं है। हालांकि आखिरी समय तक मुद्दे जो हावी होते हैं उनसे भी प्रभावित होती है, लेकिन राजस्थान की जनता ये थोड़ा भूल जाएगी। जिसने सचिन पायलट को, देखिए कांग्रेस को अगर हम देखें तो कांग्रेस ने सचिन पायलट के साथ धोखा किया 2018 में, सचिन पायलट को प्रदेश अध्यक्ष बनाया कांग्रेस ने, सचिन पायलट के नेतृत्व में चुनाव लड़ा और ये बताने की कोशिश की कि यही मुख्यमंत्री होंगे। लेकिन जब मुख्यमंत्री बनाने का नंबर आया, यही बात राजस्थान में भी सिंधिया जी के साथ किया कांग्रेस ने, तो दोनों जो नए चेहरे थे इनको मुख्यमंत्री बनाना चाहिए था। तो हो सकता है आज कांग्रेस, इस समय हम ये कहते हैं कि 200% कांग्रेस सरकार बना रही है, तो सचिन पायलट को मुख्यमंत्री न बना करके अशोक गहलोत को मुख्यमंत्री बना दिया, जबकि पायलट के चेहरे पर चुनाव राजस्थान का 2018 में लड़ा गया था। उसके बाद जो सचिन पायलट का चाहने वाला एक बड़ा वर्ग है वो नाराज है कांग्रेस से, और वो वर्ग निश्चित बात आप मान के चलिए उसका एक बहुत बड़ा हिस्सा बीजेपी की तरफ जाने वाला है।
हम्म
तो ये जो आपसी प्रतिद्वंदता रही, अभी आप राहुल जी आप देखें कि सचिन पायलट और गहलोत तो पैचअप ढंग से नहीं हुआ, ऊपरी मान मनोबल हो गई है, लेकिन आप बताइए एक दूसरे कभी एक दूसरे के क्षेत्र में एक दूसरे के जो पसंदीदा नेता हैं उनके समर्थन में चुनाव करने गए क्या है लोग?
हम्म
तो क्या वो जो दरारें भरने की कोशिश की है वो दरारें पैच अच्छी तरह हुआ नहीं राजस्थान में, इन दोनों के बीच की लड़ाई बाहर दिखाई दे रही है। तो ये तीन प्रमुख कारण मुझे लगते हैं कि ये कारण जरूर रहे होंगे कांग्रेस को थोड़ा पीछे करना।
हम्म ठीक है आलोक जी, मैं और हमारे साथ अब इस चर्चा में हमारे दो प्रमुख सहयोगी भी जुड़ गए हैं, सोमू आनंद जुड़ रहे हैं हमारे साथ और साथ साथ रवीश टेलर भी जुड़ रहे हैं, दोनों हमारे संवाददाता हैं। सोमू के पास चलते हैं पहले। सोमू, बहुत सारे मुद्दे इस बार चुनाव राजस्थान में दिखाई दिए और उन तमाम मुद्दों के सामने अशोक गहलोत अपनी योजनाओं का डंका बजाते हुए भी नजर आते रहे। लेकिन क्या लग रहा है आपको कि अगर कांग्रेस पार्टी कहीं ना कहीं पीछे अगर रह जाती है कल के परिणामों में, तो उसका मुख्य कारण क्या ये मान सकते हैं कि योजनाओं की जो हवा बनाने की कोशिश की गई थी उस पर पेपर लीक जैसा मुद्दा भारी पड़ गया, महिला अत्याचार जैसा मुद्दा यकीनन भारी पड़ गया, ये माना जाएगा?
जी बिल्कुल, अगर कल ऐसा होता है कि कांग्रेस को बढ़त नहीं मिलती है, भारतीय जनता पार्टी जीत कर आती है, तो निश्चित रूप से हम ये एक बात कह सकते हैं कि योजनाओं पर पेपर लीक जैसी घटनाएं जो हैं, बार देखिए कि राजस्थान में 22 लाख से अधिक फर्स्ट टाइम वोटर्स हैं जिनकी उम्र 18 से 19 साल है।
हम्म।
उसके अलावा डेढ़ करोड़ से अधिक ऐसे वोटर हैं जो 30 वर्ष तक की आयु से कम के हैं। मतलब ये करीबन कुल मतदाताओं का 30 प्रतिशत होता है और ये जाहिर तौर पे एक बहुत बड़ा आंकड़ा है। और हम प्रदेश के विभिन्न हिस्सों में जब भी गए, युवाओं से बातचीत की, तो पेपर लीक का मुद्दा उनके लिए सबसे बड़ा मुद्दा था अक्रॉस रीजन। तो ये सबसे बड़ा मुद्दा है और जाहिर तौर पे जो युवा थे वो ये चाहते थे कि
हम्म। ठीक है।
घटनाएं ना हो। आ, क्या कानून बना और कानून कितना सख्त है इससे उन्हें मतलब नहीं था, उनके साथ ये चीजें नहीं होनी, क्योंकि अगर, अगर किसी विद्यार्थी का एक साल बर्बाद होता है तो एक मौका बर्बाद होता है। और हम जानते हैं कि इन तमाम सरकारी परीक्षाओं में एक लिमिट सेट है और राजस्थान में एक बहुत बड़ा वर्ग है जो कि इन भर्ती परीक्षाओं की तैयारी करता है। तो जाहिर तौर पे हम ऐसा कह पाएंगे कल अगर परिणाम ऐसे आते हैं तो योजनाओं पर पेपर लीक जैसी घटनाएं जो है वो काफी हावी हुई।
और सोमू, अगर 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 बिल्कुल उलट हो जाता है, अगर मान लीजिए कांग्रेस पार्टी विजयी बहुमत की ओर बढ़ती हुई नजर आती है, तो कौन से मुद्दे आपको ऐसा लगता है जो कि भारतीय जनता पार्टी पर भारी पड़ेंगे इस चुनाव में?
सबसे बड़ा मुद्दा कि उन्होंने जो सीएम फेस घोषित नहीं किया और पहली लिस्ट आने के बाद जिस तरह से विरोध हुआ, उसके बाद उन्होंने जो लोग बता रहे हैं कि उन्होंने वसुंधरा राजे के समर्थकों को अकोमोडेट करने की कोशिश की और पहली लिस्ट में हमने देखा कि कई समर्थकों के टिकट कटे, तो ये एक बहुत बड़ा मुद्दा हो सकता है। क्योंकि आप देखिए कि अभी भी प्रदेश में के विभिन्न हिस्सों में जो बागी हैं वो ज्यादा नुकसान भारतीय जनता पार्टी को पहुंचाने की स्थिति में हैं। तो ये तो बहुत साफ है। तो अगर लोकल लीडरशिप यहाँ पर प्रभावी ढंग से काम कर रही होती तो
सोमू, क्या वसुंधरा राजे का नाम सीधे तौर पर प्रोजेक्ट ना करना, क्योंकि वसुंधरा राजे एकमात्र ऐसी भारतीय जनता पार्टी के पास नेता मैं समझता हूं जिनकी पैन राजस्थान में पकड़ है, और जितने भी bjp के पास बड़े से बड़े नेता राजस्थान में, उनकी वो सब क्षेत्रीय नेता उनको कहा जा सकता है। कोई पूर्वी राजस्थान में किसी की पकड़ है, किसी की 10-12 विधानसभाओं में पकड़ है, कोई अपने क्षेत्र में राजा है, लेकिन वसुंधरा राजे एक ऐसी नेता है bjp के पास जिनकी पैन राजस्थान में एक पहचान है। तो क्या जनता के अगर आईने से देखें तो वसुंधरा राजे का नाम प्रोजेक्ट ना करना, क्या जनता के मन में भी इस बात को लेकर के एक बड़ा ये, ये बैकफायर करेगी चीज bjp के लिए?
जी बिल्कुल, खास तौर पे महिलाओं से उनका कनेक्ट जो है वो काफी अहम रहता है। हमने देखा कि जब रक्षाबंधन उत्सव हुआ, उन्होंने अपने आवास पे महिलाओं को बुलाया, उस वक्त भी ऐसी तस्वीरें निकलकर सामने आई कि महिलाओं के प्रति, महिलाओं का उनके प्रति क्या लगाव है। अलग-अलग सभाओं में भी हम देखेंगे तो क्या भीड़ है, क्योंकि जाहिर तौर पे वे दो बार मुख्यमंत्री रही हैं और प्रदेश के विभिन्न हिस्सों में वो इतना गई हैं। और जब शुरुआत हुई उनके राजनीतिक करियर की राजस्थान में आने के बाद जो उन्होंने यात्रा की, तो इन तमाम चीजों की वजह से उनकी अपनी एक पहचान है और भारतीय जनता पार्टी का कोई दूसरा नेता उनके कद के बराबर का नहीं है, क्योंकि अभी जो एक पूरी लीडरशिप है उनमें कुछ पुराने नाम जरूर हैं, लेकिन ज्यादातर लोग जो है वो अभी इन कुछ सालों में उभर करके सामने।
ठीक है, ठीक है सोमू, आ, बिल्कुल आपने आप बता रहे हैं कि ये हमने तो हम दोनों बात देखिए सोमू से अब जो है दो बात हमने इस तरह करी है कि कांग्रेस अगर जीतती है तो फिर कौन से फैक्टर्स हैं जो bjp के लिए बढ़िया साबित हुआ, और अगर कांग्रेस बढ़त में दिखाई देती है तो bjp के लिए कौन सी चीजें बैकफायर की हैं, वो सोमू ने बताया।
असर तो होना ही था और वही असर हुआ और वही अशोक गहलोत ने करने की कोशिश की बार बार।
रवीश टेलर के पास चलते हैं। रवीश, कल का दिन अहम है, क्या तैयारी है चुनाव आयोग की ओर से? मतगणना कल होनी है और पाँच छह करोड़ मतदाताओं ने अपना मतदान दिया है इस चुनाव में, क्या तैयारी है चुनाव आयोग की कल के निर्णायक दिन के लिए?
जी राहुल, पूरी तरह से राजस्थान का चुनाव आयोग, प्रशासन, पुलिस महकमा सभी तैयार हैं कि जिस तरह से राजस्थान के अंदर जो मतदान हुआ शांतिपूर्वक हुआ, मतगणना भी शांतिपूर्वक हो जाए और लोग जो जीत के जाएं वो सीधे जाएं। जुलूस पर पाबंदी है, एक सौ चौवालीस पूरे राजस्थान में लगी हुई है। सबसे महत्वपूर्ण राहुल ये हो जाता है कि एक शेर याद आ रहा है कि हमें तो अपनों ने लूटा, गेरों में कहाँ दम था, मेरी किश्ती थी डूबी जहां पानी कम था। तो दोनों ही पार्टियों के लिए बहुत महत्वपूर्ण है कि आखिर जो बागी थे उन्होंने किस तरह खेल बिगाड़ा है, किस तरह अपनी पार्टियों को नुकसान पहुंचा है, क्योंकि सारे जो हैं एग्जिट पोल bjp को आगे बढ़ता रहे हैं कि सरकार बनेगी, लेकिन महत्वपूर्ण ये होगा कि जब परिणाम सामने आएंगे तो उस सूरत के अंदर जो किस तरह के परिणाम हमें देखने को मिलते हैं और किस तरह से कितने लोग जो है किस पार्टी से जीत के आते हैं, कितने जो बागी हैं वो जीत कर आते हैं या निर्दलियों की क्या भूमिका होती है, इस पर अब सबकी नजर टिक जाएगी। चुनाव आयोग जो है पूरी तरह तैयार है। मैं अगर बात करूं सचिन पायलट की हॉट सीट टोंक पर मैं इस समय मौजूद हूं, जहां पर प्रशासन ने जो माकूल इंतजामात किए हैं, तीन चक्रीय सुरक्षा है वो ईवीएम मशीनों के लिए लगाई गई थी और उसी के साथ आज जब हमारी पुलिस और प्रशासनिक अधिकारियों से बात हो रही थी तो सबने एक स्वर में कहा कि किसी भी सूरत में जो है धारा एक सौ चौवालीस है उसकी पालना होगी, भीड़ को एकत्र नहीं होने दिया जाएगा, विजय प्रत्याशियों के जुलूस पर पूरी तरह से पाबंदी रहेगी। ये बात प्रशासनिक और पुलिस लॉज में जो है टोंक जिला मुख्यालय पर लगभग पाँच सौ पचास जवान जो है शांति कानून व्यवस्था के लिए तैनात नजर आएंगे।
रवीश, कल कितने बजे से सुबह मतगणना जो है वो शुरू हो जाएगी और कब तक रुझान आने आ, सामने आने लगेंगे, इसकी क्या जानकारी है आपके पास?
देखिए, टोंक की या सभी जगह की बात करें हम राजस्थान की तो आठ बजे से मतगणना होगी। सबसे पहले बैलेट पेपर जो है हर कमरे के अंदर जो है चार टेबल सिर्फ बैलेट पेपर और जो तीन जो अलग तरह के थे, दिव्यांगजन हो या फिर ये कह सकते हैं कि सरकारी कर्मचारी हो, बुजुर्ग हो, उनके जो मत हैं वो तीन जो है वो आधे घंटे सबसे पहले वो होगा। आठ से साढ़े आठ तक जो है इन मतों को गिना जाएगा और ये इनकी गिनती निरंतर जारी रहेगी। लेकिन सबसे महत्वपूर्ण है कि साढ़े आठ बजे आठ बजकर तीस मिनट पर जो है पहली ईवीएम मशीन खुल जाएगी और उसके बाद जहां जितने चक्र में मतदान होगा, मतगणना होगी, कहीं बीस राउंड है, कहीं पच्चीस राउंड है।
ठीक है,
अगर मैं टोंक की बात करूं तो सचिन पायलट की जो सीट है वो बीस राउंड की गिनती होगी। वहीं सबसे ज्यादा टोंक के अंदर जो है पच्चीस राउंड, चौबीस राउंड जो होंगे वो देवली उनियारा की सीट पे होंगे। तो पहला जो रुझान है या पहला जो है कि बैलेट पेपर खुलने के साथ ही लगने लग जाएगा कि सरकारी कर्मचारी हो या फिर जो बुजुर्ग हो जिन्होंने घर से मतदान किया था, उनके मत जो है किधर किस दिशा में जा रहे हैं। ये सबसे महत्वपूर्ण होगा कि पहला जो आधा घंटा है वो सरकारी कर्मचारियों के मत भी खुलेंगे।
ठीक है रवीश, ठीक है रवीश। चुनाव राजस्थान में आज हम लोग चर्चा कर रहे हैं कल की खास तैयारियों को लेकर और अब तक जो पूरा चुनावी सफर 2023 विधानसभा का रहा है उसको लेकर भी हम लोग बात कर रहे हैं। आलोक पांडे जी हमारे साथ जुड़े हुए हैं, राजनीतिक विश्लेषक हैं। आलोक जी, कल जब परिणाम आएंगे मैं उसके बाद आपसे समझना चाह रहा हूं राजस्थान की जो भविष्य की राजनीति है उसमें कल के परिणामों का कितना बड़ा एक तरीके से क्या कितने मायने उसके ज्यादा हो जाते हैं, केवल राजस्थान की राजनीति के लिए नहीं आलोक जी, 2024 के लोकसभा चुनाव जब होंगे उससे पहले कल जब परिणाम राजस्थान का आएगा तो उसका बहुत बड़ा इंपैक्ट वोटर्स पर भी रहेगा, लोकसभा के वोटर्स पर और पूरे देश की राजनीति पर भी उसका बड़ा इंपैक्ट रहेगा। जैसे आपने जिक्र किया था गहलोत युग का, उसी का जरा थोड़ा विस्तृत अगर आप बता पाए हमारे दर्शकों को कि कल के परिणामों के पूरे भारतीय राजनीति में कितने मायने हैं।
दर्शकों को ज्यादा समझ में आएगा। जैसे मैं बात करूं कांग्रेस, तो मैं अगर कांग्रेस शीर्ष नेतृत्व के नजरिए से देखूं तो कांग्रेस शीर्ष नेतृत्व नहीं चाहता होगा कि गहलोत दोबारा मुख्यमंत्री बने या कांग्रेस जीते। राहुल गांधी ने एक बार खुलेआम मीडिया में कह दिया था कि राजस्थान गड़बड़ है, बाकी सब हमारा ठीक। यानी शीर्ष नेतृत्व तो पहले से भूमिका बनाने लगा था कि राजस्थान में गहलोत ना आए। अच्छा, अगर गहलोत नहीं आते तो क्या होगा? अगर गहलोत नहीं आते हैं तो राजस्थान में गहलोत युग नहीं शुरू होगा, और जो गहलोत युग शुरू होगा अगर आ जाते हैं तो संपूर्ण भारत में होगा गहलोत युग। कांग्रेस गांधी परिवार के पैरेलल एक युग शुरू होगा। तो और अगर कांग्रेस नहीं जीतती है राजस्थान में तो सचिन पायलट के अब हाथ में कांग्रेस पार्टी होगी। सचिन पायलट अगले पांच साल बाद कांग्रेस के मुख्यमंत्री उम्मीदवार ही नहीं होंगे, मुख्यमंत्री भी होंगे, और गहलोत युग खत्म हो जाएगा, गहलोत का, की व्यवस्था खत्म हो जाएगी। इसलिए अगर कल कांग्रेस हारती है तो लॉन्ग टर्म कांग्रेस को फायदा होने वाला है और शॉर्ट टर्म कांग्रेस को नुकसान होने वाला है। अब कल अगर बीजेपी हारती है तो अगर बीजेपी हारती है तो फिर से राजमाता का युग शुरू होगा।
इसको आलोक जी ऐसा कह सकते हैं क्या कि अगर कल कांग्रेस जीतती है तो आप, मुझे लगता है शायद आप गांधी परिवार के लिए पर्टिकुलरली संकेत दे रहे हैं इस बात को कि उनको जो है नुकसान रहेगा।
जी जी, गांधी परिवार को एक चुनौती और बड़ी स्ट्रांग मिलने वाली है कांग्रेस के अंदर, वो क्योंकि इस समय जो राजस्थान में अशोक गहलोत वर्सेस नरेंद्र मोदी जी हुआ है और जो ये हुआ है, और अगर वो विजेता बनते हैं तो गांधी परिवार का, राहुल गांधी, प्रियंका गांधी, सोनिया गांधी का और और कमजोर होगा। नेता वो जो चुनाव जितवाए, और अगर राजस्थान में इतिहास रच करके अगर अशोक गहलोत चुनाव जितवाते हैं, केंद्रीय नेतृत्व की नारा, को नाराजगी मोल लेकर चुनाव जिताते हैं, केंद्रीय नेतृत्व के सहयोग के बिना चुनाव जिताते हैं, तो गांधी परिवार का के लिए कल के बाद एक बड़ी चुनौती भारतीय राजनीति में उनकी पार्टी के अंदर से मिलेगी।
बिल्कुल बिल्कुल आलोक जी। आ, सोमू, कल के दिन के ऊपर आज चर्चा हो जानी बहुत ज़रूरी है, इसीलिए हम लोग आज चुनाव राजस्थान में बात कर रहे हैं। कल के लिए क्या कुछ तैयारियां पूरे खासतौर पर राजधानी के क्षेत्र में की गई हैं चुनाव आयोग द्वारा? आ, तमाम तैयारियों का जायजा आपने भी लिया है, आ, जरा थोड़ा सा बताइए उसके बारे में, कल किस तरीके से तमाम चीज़ें होंगी और फिर कब तक जो है अब तस्वीर साफ होनी शुरू हो जाएगी।
देखिए, जैसा रवीश ने बताया था कि सबसे पहले पोस्टल बैलेट की गिनती होगी, जो सर्विस वोटर्स हैं उनके साथ साथ जो होम वोटिंग की प्रक्रिया इस बार हुई थी वो वोटर्स हैं, और जो एसेंशियल सर्विसेज के वोटर्स हैं जिसका दायरा इस बार बढ़ाया था और पत्रकारों को भी इसमें शामिल किया था, इन सबकी गिनती आठ बजे से होगी। प्रत्येक 500 पोस्टल बैलेट पर एक टेबल होगा और सबसे पहले पोस्टल बैलेट की गिनती होगी। उसके बाद करीब साढ़े आठ बजे से ईवीएम से गिनती शुरू हो जाएगी।
हम्म
और जैसा अभी आज चुनाव आयोग के जो मुख्य निर्वाचन अधिकारी हैं उन्होंने बताया कि करीब सवा नौ बजे के आसपास से पहला रुझान आना शुरू हो जाएगा। शिव जो विधानसभा है वहां पर सबसे अधिक टेबल हैं, सबसे अधिक राउंड की गिनती होनी है। और उसके बाद जो अजमेर दक्षिण है वहां सबसे कम सबसे कम चौदह राउंड की गिनती होनी है। और अमूमन जो ज्यादातर सीटें हैं वहां बीस बाईस के आसपास राउंड की गिनती होगी और उसमें चीजें इस तरह से ये तैयारियां की हैं और पूरी प्रक्रिया पारदर्शी तरीके से हो, इसलिए सुबह रैंडमाइजेशन होगा कि एक टेबल पे कौन से चार लोग बैठेंगे, उन्हें पांच बजे पता चलेगा कि छह बजे ये चार लोग इस टेबल पे जाने वाले हैं।
हम्म
गोपनीयता भी है, पारदर्शिता भी है। अगर कोई ईवीएम खराब होती है गिनती के दौरान, कोई समस्या आती है, वो डिस्प्ले नहीं शो कर रहा होता है, तो वीवीपैट से पर्चियां गिनी जाएंगी। तो ये तमाम प्रक्रियाएं हैं। उसके अलावा रवीश ने तमाम जानकारियां दी चुनाव आयोग के संबंध में, तो ये है। उसके अलावा पार्टियों ने अपने अपने स्तर पर तैयारियां करके रखी हैं। भारतीय जनता पार्टी और कांग्रेस दोनों के दफ्तर के बाहर जो है टेंट लग रहा है और ऐसी उम्मीद दोनों पार्टियों को है कि वो जीत जाएंगे।
सोमू, हाँ
जी
बिल्कुल बिल्कुल आप ठीक बता रहे हैं और तमाम अब चीज़ें कल होंगी, इसी का इंतजार है। यही सब तस्वीरें पूरा राजस्थान देखना चाहेगा। रवीश, ये तो बात रही कि अब कल परिणाम आएंगे, लेकिन परिणाम अभी आए नहीं हैं रवीश, और आने से पहले ही मुलाकातों का दौर जो है वो शुरू हो गया है। आलोक जी, मैं इसी बात को लेकर आपके पास भी आऊंगा रवीश से, लेकिन जानकारी ले लेते हैं। <clears throat> Vasundhara Raje कल राजस्थान के क्षेत्र प्रचारक निम्बाराम जी से मुलाकात करती हैं, उसके उस, उसके बाद कलराज मिश्र से भी मुलाकात करती हैं। ये मुलाकातों के क्या मायने हैं अभी से रवीश? क्या सीधा बात हो रही है कि मेरा रोल क्या रहने वाला है चुनाव पर सरकार अगर बनती है तो?
बिल्कुल राहुल, पूरी तरह कहा जा सकता है कि मुलाकात मुलाकातों का जो सिलसिला है बहुत पहले से मतगण जो मतदान हुआ था उसके बाद ही शुरू हुआ था और नेता कहीं ना कहीं एक संदेश भी दे रहे हैं कि दिल मिले ना मिले हाथ मिलाते रहिए। वसुंधरा राजे जो है भारती भवन गई थी, वहीं जो है गहलोत कैंप जो है वो अपने लोगों को साधने में जुटा हुआ है, पायलट कैंप जो है अपने लोगों को साधने में जुटा हुआ है और भारतीय जनता पार्टी पूरी तरह एक संदेश देने के हालात में कि जिस तरह के एग्जिट पोल के जो है रुझान देखने को मिले हैं उसको उनसे एक उम्मीद बढ़ी है, क्योंकि रिवाज भी राजस्थान में यही है पिछले तीस सालों से कि हर पांच साल के अंदर जो है सरकार बदल जाती है। तो उम्मीदें हैं और इन्हीं उम्मीदों से पार पाना है, आगे बढ़ना है, तो कहीं ना कहीं जो है मुलाकातों का दौर, क्योंकि कहीं ना कहीं एक हालात जो राजस्थान के देखे थे हमने कि निन्यानवे सीटें आई थी दो हज़ार अठारह में कांग्रेस के, उसके बाद पांच साल सरकार चली, तो उस सूरत के अंदर जो है कि एक दौर ये भी है कि कहीं अगर ऐसा होता है खंडित जनादेश आता है तो फिर सारा दामोदर जो है, जो पूरी तरह कहा जा सकता है कि फिर निर्दलियों पे और अन्य पार्टियों के लोगों पर आ टिकेगा।
ठीक है, ठीक। आलोक जी, ये जो वसुंधरा राजे की मुलाकात कल हुई थी, क्षेत्र प्रचारक राजस्थान के निम्बाराम है, उनसे मुलाकात, इसके बड़े मायने निकाले जा सकते हैं क्योंकि बातचीत क्या हुई है ये तो जानकारी नहीं लग पाती है, लेकिन बिटवीन द लाइंस अगर हम देखें तो सीधे तौर पर ये एक माहौल बनाने की कोशिश की जा सकती है क्योंकि अब एग्जिट पोल्स में bjp को बढ़त है। क्या ये माना जा सकता है कि वसुंधरा राजे यही बात करने गई थी कि भाई मेरा रोल डिफाइन कीजिए, क्या रहेगा?
सारी बातें हैं बहुत सारी, लेकिन कुछ एक दो मैं बता देता हूं। अगर जनता ने bjp को उनतालीस परसेंट मत दिए तो वसुंधरा राजे सीएम होंगी, और अगर साढ़े उनतालीस से ज्यादा दिए तो वसुंधरा राजे टेम्परेरी सीएम भी हो सकती है चुनाव तक, या सीएम नहीं होंगी। ये तीन प्रोबेबिलिटी है। ले रहेगी बात गहलोत जी की, तो गहलोत जी पहले कल राज मिस्त्री से मिलकर आए हैं, वसुंधरा राजे बाद में गई हैं।
हम्म
गहलोत जी ने छक्का मार दिया है वहां पर, क्योंकि जो पहले गवर्नर से मिलेगा उसका मतलब है कि वो कॉन्फिडेंस शो कर रहा है कि मैं चीफ मिनिस्टर बनने जा रहा हूं।
हम्म ठीक बात है।
तो अशोक गहलोत और वसुंधरा राजे इस मामले में पिछड़ गई, वो अपने किसी नेता से अलग बात है, लेकिन गवर्नर से मिलने में अशोक गहलोत ने बाजी मार ली है।
हाँ। हाँ।
और कहीं न कहीं प्रथम संदेश ये गया है कि अशोक गहलोत पूरी तरह से कॉन्फिडेंस है, कांग्रेस पूरी तरह से कॉन्फिडेंस है अपनी वापसी के लिए।
हाँ। ठीक है,
और मैं ये नहीं कहता कि bjp जीत ही रही, क्योंकि एग्जिट पोल गलत भी हो सकते हैं, क्योंकि मुख्यमंत्री के पास अपना फीडबैक है और उनकी बॉडी लैंग्वेज से ये लग रहा है कि वो इन जितने भी एग्जिट पोल हैं, देखिए शब्दों से तो हर नेता कहता है कि नहीं हम जीत रहे हैं, लेकिन बॉडी लैंग्वेज से भी अगर हम देखें अशोक गहलोत की, तो वो उनकी बॉडी लैंग्वेज भी हार मानने के लिए तैयार नहीं।
चलिए ठीक है, ये तो कल मालूम होगा कि किसकी बॉडी लैंग्वेज क्या कुछ जो बयां कर रही थी उसमें कितनी सच्चाई थी। और सोमू, आज रवि जो है बड़े शायराना अंदाज में आ, हमें आ, हमारे साथ जुड़े हैं। कल जब परिणाम आएंगे तो देखना होगा कि किसकी शायरियां कहां रंग लाएंगी। फिलहाल आप तीनों लोग का बहुत बहुत शुक्रिया। सोमू हमारे साथ जुड़ रहे थे जयपुर से, रवि शुक्रिया टोंक से आप जुड़े, राजनीतिक विश्लेषक के नाते से आलोक पांडे जी आपका ही बहुत बहुत शुक्रिया। कल निर्णायक दिन है, कल की सुबह का इंतजार सभी को है। सुबह से ही लगातार NDTV Rajasthan पर कवरेज आप देख सकते हैं। चुनावों के सटीक परिणाम एनडीटीवी पर आपको देखने को मिलेंगे। फिलहाल के लिए इतना ही, नमस्कार।